हरीकेन एक प्रकार का तुफान है इससे ट्रॉपिकल स्टैक्लोंस भी कहते हैं हरीकेन ट्रॉपिकल स्टैक्लोंस में सफ्टे अधिक सर्थी साली एवां बिनाश्कारी तुफान होते हैं टॉपिकल स्थेकलोंस और सब्टॉपिकल समुद्र को परबने अले निम्न दाब यूप्त मौसन प्राणाली में गुनन करते हैं अधिकांश इन्चक्रा अतुपत्ती अड्लांटिक में होती है हरिकेन के संचानल की इंधन के रूप में गर्म, नमी, बायू के आवश्यक्ता होती है कभी-कभी ये टट से टकराते हैं जब हरिकेन जमी पहुंसते हैं तब ये समुद्र पानी को टट की ओर ढखते हैं ये टुफान आगे बड़ी-बड़ी लहरों का रूप धारन कर देता है जो काभी हद तक गुनाशकारी होता है हरिकेन जब तुफान के लुप में लहरों से टकराता है तब बहुत जैसे इस्तितित्पन हो जाती है मौसनार वर तग्यानी खरीकेन के बार में भयषानी करते हैं साथ ही इसका भी हनुमाल लगाते हैं कि यह कितना sovereignty साली और बिन अशकारी होगा इस जानकारी कारण लोग सतरख हो जाते हैं और सुरच्छे दिस्तानों पर पलाण करते हैं इसने कारण मानों जीवन तथा आसपास के परितंतर को कम शत्ति पहुंचती है सेफार सिंसन विडल स्केल से हरेकेन या टॉपिकल स्टाइक्रन को वरगिल कित किया जाता है हवाकी गती के धर्फर इस स्केल में एक सपांस तकी रेटिंग भी जाती है यह सकेल संफड़ी के संभावित दूच्सां नुमान लगाता है टाइब 1 में हवाओ की गती119 सेATHे 53 km गंटा टाइब 2 में हवाओ की गती 105- woven posted 1177 km गंटा टाइब 3 में हवाओ की hack day 178-208 km грंटा टाइप 4 में हवाओं की गती 29 से 251 किलोमेटर प्रती गंटा और टाइप 5 में हवाओं की गती 252 किलोमेटर प्रती गंटा सधी होता है हरिकेन एक या एक से ज़्यादा बार आ सकते हैं इसलिए इनका नाम रखा जाता है इन नामों की मुदद से हरीकिन को ट्रै किया जा सकता है और इसके बार में जनकाली प्राप की जा सकती है एक तुफान को तम नाम दिया जाता है जब वह एक फुशनकटी बंदी तुफान के रूप में बन जाता है और यही नाम से वह हरीकिन पहचाना जाता है हर साल ट्रॉपिकल स्टॉर्म्स को वर्णमाला की करम के अधार पर नाम दिया जता है नामों की इच्छा सुची होती है हर शार साल में सुची का पुना उपयोग किया जता है यदि कोई तुफान बहुत रुफसान करता है तो उसका नाम कभी-कभी सुची से निकाल दिया जता है फिर इसने एक नए नाम में बदल दियता है जो उसी अच्छा से शुरू होता है